hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित राजस्थान पटवारी भर्ती परीक्षा 2021 के लिए आज मैं आपके लिए दोस्तों करंट अफेयर के यानी कि राजस्थान करंट अफेयर के टॉप 100 प्रश्न लेके आया हूं। ये 100 प्रश्न है, ये दोस्तों पिछले 6 महीनों के हैं, इसलिए आपकी परीक्षा की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण है। ये प्रश्नों को आपको दोस्तों रटना है और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है, बेल आइकन को दबाना है, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करना है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का अपना इसमें पहला प्रश्न। पूर्व केंद्रीय मंत्री जसवंत सिंह, जिनका हाल ही में निधन हो गया, उनका जन्म राजस्थान के किस जिले में हुआ था? तो ये तो आप सभी को पता होगा मित्रों, जो केंद्रीय मंत्री थे पूर्व जसवंत सिंह, ठीक है दोस्तों, इनका हाल ही में निधन हो गया। तो ये राजस्थान के कौन से जिले से थे? तो दोस्तों ये बाड़मेर जिले से थे राजस्थान के। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है ए नंबर का ऑप्शन, बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों, और बाड़मेर में भी कहां पर है? तो जसोल गांव है, ठीक है, वहां के थे ये जसवंत सिंह। आगे देखिए सेकंड नंबर का प्रश्न है, बहुत ही अच्छे अच्छे प्रश्न है, only for Rajasthan current affair के। देखिए, एशियाई विकास बैंक यानी कि एडीबी ने राजस्थान के शहरों में जल आपूर्ति एवं स्वच्छता के बुनियादी ढांचे और सेवाओं के वित्त पोषण के लिए कितने मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दे दी है? एशियाई विकास बैंक ने राजस्थान के शहरों में जल आपूर्ति एवं स्वच्छता के बुनियादी ढांचे और सेवाओं के वित्त पोषण के लिए कितने मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दे दी है? तो मित्रों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है 300 मिलियन डॉलर, 300 मिलियन डॉलर। छह नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए तीन नंबर का प्रश्न है, देखिए किस विकास बैंक ने राजस्थान और मध्य प्रदेश के शहरी क्षेत्र की परियोजनाओं के लिए 570 मिलियन अमेरिकी डॉलर के ऋण को मंजूरी दे दी है? किस विकास बैंक ने राजस्थान और मध्य प्रदेश में शहरी क्षेत्र की परियोजनाओं के लिए 570 मिलियन अमेरिकी डॉलर के ऋण को मंजूरी दे दी है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों एशियाई विकास बैंक। ठीक है, तो इसका राइट आंसर इसमें द नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, एशियाई विकास बैंक। ठीक है, आगे देखिए इसमें चार नंबर का प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने मोक्ष कलश योजना 2020 को प्रशासनिक मंजूरी दे दी है? अब यहां पे देखिए दो मोक्ष कलश योजना 2020 को प्रशासनिक मंजूरी दे दी गई है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो वो है दोस्तों इसमें किस सरकार ने? तो दोस्तों राजस्थान सरकार ने। छह नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। मोक्ष कलश योजना क्या है? देखिए दोस्तों इसमें क्या होता है कि जो अपनों की जो अस्थियां हैं, ठीक है, यानी कि कोई मर जाता है तो उसकी जो अस्थियां हैं गंगा में प्रवाहित करने के लिए हरिद्वार आने जाने के लिए समस्त व्यय का भुगतान देवस्थान विभाग करेगा। ठीक है, राजस्थान राज्य पथ परिवहन निगम की बसों से निःशुल्क यात्रा कराने के लिए मोक्ष कलश योजना 2020 शुरू की गई है। ठीक है, किसके द्वारा शुरू की गई है? तो राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के द्वारा दोस्तों यह शुरू की गई है मोक्ष कलश योजना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा छह नंबर का ऑप्शन, इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों इसमें पांच नंबर का प्रश्न है। देखिए बहुत ही अच्छे अच्छे नंबर के प्रश्न है। ठीक है, देखिए दोस्तों इसमें राजस्थान में विजयी भव योजना किससे संबंधित है? तो राजस्थान में विजयी भव योजना है ये किससे संबंधित है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो दोस्तों ये आरएएस अभ्यर्थियों के लिए है विजयी भव योजना। ठीक है, तो इसका राइट आंसर द नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। देखिए राजस्थान प्रशासनिक सेवा यानी कि आरएएस में इंटरव्यू के लिए चयनित राजसमंद जिले के अभ्यर्थियों के लिए विजयी भव योजना शुरू की गई है। ठीक है, और ये योजना है ये दोस्तों विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर सीपी जोशी ने पहली क्लास लेकर इस योजना की शुरुआत की है। ठीक है, यानी कि दोस्तों वहां पर फ्री कोचिंग उपलब्ध करवाई जाएगी। ठीक है, और साक्षात के साक्षात्कार के लिए यानी कि इंटरव्यू के लिए भी दोस्तों वहां पर आवेदन कर सकेंगे। तो इसमें द नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। सिक्स नंबर का प्रश्न है इसमें देखिए मेरा राजस्थान लोक जीवन की बानगी पुस्तक के लेखक हैं। मेरा राजस्थान लोक जीवन की बानगी पुस्तक के लेखक हैं। तो दोस्तों कौन है इस पुस्तक के लेखक? तो वो है गुलाब कोठारी। ठीक है, तो इसका राइट आंसर इसमें ब नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, कौन है? गुलाब कोठारी। आगे देखिए दोस्तों इसमें सात नंबर का प्रश्न है, आठ सितंबर को राज्यपाल काल मिश्रण सॉरी कालराज मिश्र, आठ सितंबर को राज्यपाल कलराज मिश्र के कार्यकाल का एक वर्ष पूरा होने पर किस पुस्तक का लोकार्पण मुख्यमंत्री अशोक गहलोत व विधानसभा के अध्यक्ष डॉक्टर सीपी जोशी ने किया? तो दोस्तों कौन सी पुस्तक का लोकार्पण किया है मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर सीपी जोशी ने? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है नई सोच नए आयाम, नई सोच नए आयाम।
पुस्तक का लोकार्पण किया है दोस्तों? ठीक है, तो इसका राइट आंसर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आठ नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए राजस्थान का पहला, सॉरी, राजस्थान का पहला बल्क ड्रग्स जोन किस क्षेत्र में स्थापित होगा? राजस्थान का पहला बल्क ड्रग्स जोन किस क्षेत्र में स्थापित होगा? तो मित्रों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है कोटा में। कहां पर है? कोटा में। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, कोटा में। नाइन नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए हाल ही में संयुक्त राष्ट्र द्वारा सम्मानित सुनील यादव का संबंध है वो राजस्थान के किस जिले से है? तो दोस्तों देखिए सुनील यादव जिनको हाल ही में संयुक्त राष्ट्र द्वारा सम्मानित किया गया है, ये राजस्थान के किस जिले से हैं? तो दोस्तों ये राजस्थान के अलवर जिले से संबंधित हैं। The number का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए दस नंबर का प्रश्न है, ease of doing business ranking में, यानी कि देखिए ease of doing business ranking 2019 में राजस्थान को कौन सा स्थान मिला था? तो दोस्तों राजस्थान को कौन सा स्थान मिला? तो ये मिला था दोस्तों आठवां स्थान। ठीक है, आठवां स्थान मिला है। तो इसका राइट आंसर इसमें छह नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों इसमें ग्यारह नंबर का प्रश्न है, देखिए राजस्थान की किस शिक्षिका को सीबीएसई अवार्ड 2019 से सम्मानित किया गया है? राजस्थान की किस शिक्षिका को सीबीएसई अवार्ड 2019 से सम्मानित किया गया है? तो मित्रों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अनीता मिश्र। ठीक है, तो इसका अनीता मिश्रा, तो इसका राइट आंसर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, अनीता मिश्रा। आगे देखिए इसमें बारह नंबर का प्रश्न है, राजस्थान के किस प्लांट को ऊर्जा संरक्षण प्रबंधन के लिए 21वां national energy efficiency unit award प्रदान किया गया है? राजस्थान के किस सीमेंट प्लांट को ऊर्जा संरक्षण प्रबंधन के लिए 21वां नेशनल एनर्जी एफिशिएंसी यूनिट प्रदान किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों न्यूवाको सीमेंट चित्तौड़ को। ठीक है, न्यूवाको सीमेंट चित्तौड़ को। तो इसका राइट आंसर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों इसमें तेरह नंबर का प्रश्न है, राजस्थान जलदाय विभाग, राजस्थान जलदाय विभाग द्वारा किस जिले में पायलट प्रोजेक्ट के रूप में घर बैठे ही पेयजल कनेक्शन के लिए ऑनलाइन आवेदन के लिए राजनीर पोर्टल लॉन्च किया गया है? तो दोस्तों राजनीर पोर्टल है वो कहाँ लॉन्च किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों जयपुर में पायलट प्रोजेक्ट के रूप में राजनीर पोर्टल लॉन्च किया गया है जलदाय विभाग द्वारा। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों इसमें चौदह नंबर का प्रश्न है, देखिए राजस्थान के किस जिले के दो युवकों ने अमेरिका में कैलिफोर्निया के 14,500 फीट ऊंचाई वाले माउंट व्हिटनी की ऊंचाई, यानी कि कितनी ऊंचाई है, 14,500 फीट ऊंचाई वाले माउंट व्हिटनी पर चढ़ाई कर देश का नाम रोशन किया है। तो वो राजस्थान के वो दो युवक हैं, वो कौन से जिले के हैं, ये अपने को इसमें बताना है। तो मित्रों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ये चित्तौड़गढ़ के हैं। कहाँ के थे? चित्तौड़गढ़ के। तो इसका राइट आंसर बे नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, और चित्तौड़गढ़ जिले के बेंगू कस्बे के थे दो व्यक्ति। आगे देखिए इसमें पंद्रह नंबर का प्रश्न है, किस भारतीय राज्य ने राज्य में एमएसएमई को सहायता प्रदान करने के लिए सिडबी के साथ भागीदारी की है? तो किसने की है ये भागीदारी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान ने। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें बे नंबर का जो ऑप्शन, इसका राइट आंसर हो जाएगा एमएसएमई के साथ में की है राजस्थान ने। ठीक है, तो इसमें बे नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने निम्नलिखित में से किस शहर में पत्रिका गेट का उद्घाटन किया? तो पत्रिका गेट का उद्घाटन है वो मित्रों कहां पर किया? तो ये किया जयपुर में। ठीक है, तो इसका राइट आंसर द नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जयपुर में पत्रिका गेट का उद्घाटन किया था। ठीक है, तो इसका राइट आंसर इसमें द नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। सत्रह नंबर का प्रश्न है इसमें देखिए, राजस्थान के किस शहर में एक विश्व स्तरीय अभिलेख संग्रहालय खोला गया है? इसमें करीब 3500 दुर्लभ और ऐतिहासिक दस्तावेज प्रदर्शित किए गए हैं। राजस्थान के किस शहर में एक विश्व स्तरीय अभिलेख संग्रहालय खोला गया है? इसमें करीब 3500 दुर्लभ और ऐतिहासिक दस्तावेज प्रदर्शित किए गए हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों बीकानेर। तो इसका राइट आंसर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, बीकानेर। ठीक है, और दोस्तों जो ये संग्रहालय है विश्व स्तरीय संग्रहालय, ठीक है, इसमें 4.12 करोड़ रुपए की लागत आई है। ठीक है, तो ये अपना इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 18 नंबर का प्रश्न है इसमें देखिए, आसाराम बापू पर लिखी गई किताब गर्निंग फॉर द गॉडमैन के लेखक कौन है? आसाराम बापू पर लिखी गई किताब गर्निंग फॉर द गॉडमैन के लेखक कौन है? तो मित्रों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है जयपाल, सॉरी अजयपाल लांबा। अजयपाल लांबा, इन्होंने दोस्तों ये पुस्तक लिखी है गार्निंग फॉर द गॉडमैन, ये आसाराम बापू पर ये पुस्तक लिखी है। तो इसमें ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, जल जीवन मिशन के अंतर्गत केंद्र और राजस्थान के बीच निधि हिस्सेदारी कितनी है? तो यहां पर देखिए दोस्तों, जल जीवन मिशन के अंतर्गत केंद्र और राज्य के बीच निधि हिस्सेदारी कितनी है? तो निधि हिस्सेदारी है दोस्तों कितनी?
तो दोस्तों फिफ्टी फिफ्टी है। कितनी है? फिफ्टी फिफ्टी तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, वो है इसमें द नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। केंद्रीय जल संसाधन मंत्री कौन है? तो दोस्तों गजेंद्र सिंह शेखावत। ठीक है, देखिए हाल ही में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत को पत्र लिखकर आग्रह किया है कि जल जीवन मिशन के अंतर्गत मरुस्थलीय क्षेत्रों में 100% तथा अन्य क्षेत्रों में नब्बे अनुपात दस के अनुपात में केंद्रीय हिस्सेदारी उपलब्ध कराई जाए। जल जीवन मिशन के अंतर्गत केंद्र और राज्य के बीच निधि हिस्सेदारी का जो अनुपात है वो दोस्तों 50-50 है। अब आगे भविष्य में चेंज हो सकता है अगर मोदी मान जाए तो। ठीक है, आगे देखिए 20 नंबर का प्रश्न है। इसमें देखिए हाल ही में चर्चा में रहा देश का पहला सबसे बड़ा दुर्लभ क्रेटर राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो दोस्तों देश का पहला सबसे बड़ा दुर्लभ क्रेटर राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो ये स्थित है दोस्तों कहां पर? तो ये बारह में है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है छह नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों इसमें 21 नंबर का प्रश्न है, निर्यात तत्परता सूचकांक 2020 में राजस्थान को स्थान मिला है। निर्यात तत्परता सूचकांक 2020 में राजस्थान को स्थान मिला है। तो दोस्तों राजस्थान को इसमें चौथा स्थान मिला है। बी नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, याद रखना राजस्थान को इसमें चौथा स्थान मिला है। आगे देखिए इसमें गुजरात पहले नंबर पर है। ठीक है, और गुजरात के बाद में दूसरा नंबर महाराष्ट्र का, तीसरा नंबर तमिलनाडु का और चौथा नंबर है वो राजस्थान का है। आगे देखिए 22 नंबर का प्रश्न है, संस्कृत शिक्षा राज्य शिक्षा मंत्री डॉक्टर सुभाष गर्ग ने संस्कृत शिक्षा में सूचना एवं संचार तकनीकी के प्रयोग को बढ़ावा देने के लिए किस ऐप का लोकार्पण किया है? तो किस ऐप का लोकार्पण किया है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है Devvani mobile app. Devvani mobile app, A number का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, सभी का सही है। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों इसमें तेईस नंबर का प्रश्न है, पैरा एथलीट संदीप चौधरी को वर्ष 2020 का अर्जुन अवार्ड प्रदान किया गया है, उनका संबंध किस जिले से है? तो दोस्तों यहाँ पे देखिए पैरा एथलीट है संदीप चौधरी, इनको वर्ष 2020 का अर्जुन अवार्ड प्रदान किया गया है, उनका संबंध कौन से जिले से है? तो दोस्तों ये है, इनका संबंध है वो दोस्तों झुंझुनू से है। ठीक है, झुंझुनू जिले से है, तो इसका राइट आंसर ए नंबर का ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, और झुंझुनू झुंझुनू जिले में खेतड़ी क्षेत्र के मेहाड़ा, ठीक है, क्षेत्री खेतड़ी क्षेत्र के मेहाड़ा जाटूवास ठीक है, मेहाड़ा जाटूवास गांव के ये जेवेलिन थ्रो के पैरा एथलीट खिलाड़ी हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें झुंझुनू के हैं ये, ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। 24 नंबर प्रश्न है, सार्वजनिक शिक्षा के क्षेत्र में सराहनीय सराहनीय कार्य करने वाले शिक्षकों को मिलने वाले राष्ट्रीय पुरस्कार की सूची में राजस्थान से एकमात्र किस शिक्षक का चयन हुआ है? सार्वजनिक शिक्षा के क्षेत्र में सराहनीय कार्य करने वाले शिक्षकों को मिलने वाले राष्ट्रीय पुरस्कारों की सूची में राजस्थान के एकमात्र किस शिक्षक का चयन हुआ है? तो मित्रों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है गीता कुमारी का चयन हुआ है। तो इसका राइट आंसर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए 25 नंबर का प्रश्न है, राजस्थान के किस होटल को वाओ अवार्ड एशिया 2020 से सम्मानित किया गया है? दोस्तों यहां पर देखिए राजस्थान के किस होटल को वावो अवार्ड एशिया 2020 से सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों इसमें उम्मेद भवन पैलेस। ठीक है, तो इसका बे नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। सभी का सही है, ओबरॉय नहीं है, उम्मेद भवन पैलेस। ठीक है, आगे देखिए इसमें 26 नंबर का प्रश्न है, अबेड़ा बायोलॉजिकल पार्क किस जिले में है? अबेड़ा बायोलॉजिकल पार्क है वो कौन से जिले में स्थित है? तो ये स्थित है दोस्तों कहां पर? कोटा में। तो इसका राइट आंसर छह नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है 27 नंबर प्रश्न है, वर्ष 2020 का प्रोफेसर प्रेम शंकर श्रीवास्तव श्रेष्ठ साहित्य सर्जन पुरस्कार किसे दिया जाएगा? वर्ष 2020 का प्रोफेसर प्रेम शंकर श्रीवास्तव श्रेष्ठ साहित्य सर्जन पुरस्कार किसे दिया जाएगा? तो मित्रों ये दिया जाएगा किसको? तो पद्मजा शर्मा को, पद्मजा शर्मा को दिया जाएगा ये। The number का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए 28 नंबर प्रश्न है, राजस्थान के किस जिले में पानी का भंडार मिला है जो 10 लाख तक की आबादी की नई सॉरी 10 साल तक की आबादी की कई साल तक प्यास बुझा सकता है? ठीक है, तो ये पानी का भंडार है वो दोस्तों कहां पर मिला है? तो ये मिला है दोस्तों बाड़मेर में। तो इसका राइट आंसर द नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा बाड़मेर में। ठीक है, और बाड़मेर में दोस्तों अभी एक गांव है, ठीक है, जिसका नाम है मांडपुरा बरवाला। याद रखना मांडपुरा बरवाला, ठीक है, याद रखना ये बरवाला। ठीक है, और यहां पर दोस्तों पानी का भंडार मिला है। ठीक है, और वहां पर दोस्तों 4800 खरब लीटर पानी मौजूद है। ठीक है, जो दोस्तों ये जो पानी है ये 10 लाख आबादी की कई साल तक प्यास बुझा सकता है। ठीक है, ये भी आपको इसमें याद रखना है। तो इसका राइट आंसर द नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए 29 नंबर प्रश्न है, राज्यपाल काल मिश्र ने सॉरी कलराज मिश्र ने, राज्यपाल कलराज मिश्र ने 23 अगस्त को किस जिले के महाराजा सूरजमल ब्रज विश्वविद्यालय के नवनिर्मित भवन का लोकार्पण किया? 23 अगस्त को किस जिले के महाराजा सूरजमल ब्रज विश्वविद्यालय के नवनिर्मित भवन का लोकार्पण किया? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है भरतपुर में, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों इसमें 30 नंबर का प्रश्न है, मथुरा दास अवार्ड 2020 में सीनियर कैटेगरी के लिए किसे चुना गया? मथुरा दास माथुर अवार्ड 2020 में सीनियर कैटेगरी के लिए किसे चुना गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों किसे चुना गया था? तो ये चला गया था दोस्तों अशोक मेनारिया को। तो इसका राइट आंसर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। ये आपको इसमें याद रखना है। आगे देखिए इसमें इकतीस नंबर प्रश्न है, पर्वतारोही मगन बिस्सा का चयन केंद्रीय खेल मंत्रालय द्वारा तेंजिंग नोर्गे नेशनल एडवेंचर पुरस्कार 2019 में लाइफ टाइम अचीवमेंट के लिए किया गया है। इनका संबंध किस जिले से है? तो इनका जो संबंध है वो दोस्तों किस जिले से है? पर्वतारोही मगन बिस्सा का जो संबंध है वो दोस्तों किस जिले से है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें बीकानेर से संबंध है दोस्तों इनका। तो इसका राइट आंसर द नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए बत्तीस नंबर का प्रश्न है, देश की पहली राज्य स्तरीय ऑनलाइन लोक अदालत का आयोजन किस राज्य में किया गया? देश की पहली राज्य स्तरीय ऑनलाइन लोक अदालत का आयोजन किस राज्य में किया गया? तो मित्रों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है राजस्थान में। तो इसमें ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा राजस्थान। नेक्स्ट है, आगे देखिए राजस्थान फुटबॉल संघ के अध्यक्ष चुने गए हैं। तो दोस्तों कौन चुने गए हैं? तो दोस्तों मानवेंद्र सिंह जसोल, ये दोस्तों राजस्थान फुटबॉल संघ के अध्यक्ष चुने गए हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर मानवेंद्र सिंह जसोल। और ये किसके बेटे थे? तो आप सभी को पता है किसके, जिनकी हाल ही में मृत्यु हुई थी, बताइए क्या नाम था उनका जो बाड़मेर के थे? ये मानवेंद्र सिंह किसके बेटे हैं, कमेंट में बताइए। तो दोस्तों जसवंत सिंह, जसवंत सिंह नहीं थे क्या पूर्व केंद्रीय मंत्री, उनके बेटे हैं ये मानवेंद्र सिंह, ठीक है, जसोल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो, सॉरी वो तो गया मानवेंद्र सिंह। आगे देखिए दोस्तों इसमें चौंतीस नंबर का प्रश्न है, राजस्थान के पहले ऑक्सीजन ठीक है, राजस्थान के पहले ऑक्सीजोन का शिलान्यास मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने किस शहर में किया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों कोटा में। ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, मध्य मध्य प्रदेश सरकार ने चंबल एक्सप्रेस वे का नाम अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर रखने का फैसला किया है। यह एक्सप्रेस राजस्थान में कितने किलोमीटर गुजरेगा? तो यह जो एक्सप्रेस है ये राजस्थान में कितने किलोमीटर गुजरेगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें राजस्थान से ये दोस्तों 78 किलोमीटर गुजरेगा। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें छत्तीस नंबर प्रश्न है, राजस्थान बास्केटबॉल जगत में टाइगर के नाम से प्रसिद्ध किस पूर्व अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी का निधन हो गया? तो दोस्तों किसका निधन हो गया हाल ही में जो बास्केटबॉल जगत में टाइगर के नाम से प्रसिद्ध हुए थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है रमन गुप्ता। तो इसमें ब नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा रमन गुप्ता। ठीक है, और ये अलवर के थे। सैंतीस नंबर का प्रश्न है इसमें देखिए, राजस्थान के किस व्यक्ति को Rajiv Gandhi life time achievement award दिया गया है? तो किस व्यक्ति को Rajiv Gandhi life time achievement award दिया गया है? तो मित्रों ये दिया गया है किसे? तो किशन रुंगटा को। किशन रुंगटा को। ए नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, राजस्थान के किस जिले के सभी सरकारी स्कूलों के पुस्तकालयों का नाम स्वतंत्रता सेनानियों के नाम पर रखे जाने की घोषणा की गई है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। यहाँ पे देखिए, राजस्थान के किस जिले के सब सभी सरकारी स्कूलों के पुस्तकालयों का नाम स्वतंत्रता सेनानियों के नाम पर रखे जाने की घोषणा की है? तो वो की है दोस्तों नागौर में। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा नागौर। नेक्स्ट है, हाल ही में राजस्थान सरकार द्वारा पहले भिक्षुक गृह और पुनर्वास केंद्र की शुरुआत कहाँ की गई? हाल ही में राजस्थान सरकार द्वारा पहले भिक्षुक गृह और पुनर्वास केंद्र की शुरुआत कहाँ की गई? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों जयपुर में। तो इसमें द नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, हाल ही में राजस्थान के पूर्व अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी इरफान अली गोड का निधन हो गया, उनका संबंध किस खेल से है? तो दोस्तों हाल ही में पूर्व अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी इरफान अली गोड का निधन हो गया, उनका संबंध किस खेल से है? तो दोस्तों इनका जो संबंध है वो बास्केटबॉल से था। ठीक है, किस किसके साथ? बास्केटबॉल। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इकतालीस नंबर का प्रश्न है, राजस्थान का पहला महिला हॉकी खेलो इंडिया केंद्र कहाँ स्थापित किया गया है?
राजस्थान का पहला महिला हॉकी इंडिया खेलो केंद्र कहाँ स्थापित किया गया है? तो ये किया गया है दोस्तों कहाँ पर? तो ये चूरू में किया गया है। तो इसका राइट आंसर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए बयालीस नंबर प्रश्न है, जयपुर में द्रव्यवती रिवर फ्रंट की तर्ज पर कोटा में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने किसका शिलान्यास किया है? जयपुर के द्रव्यवती रिवर फ्रंट की तर्ज पर कोटा में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने दोस्तों किसका शिलान्यास किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें चंबल रिवर फ्रंट। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, चंबल रिवर फ्रंट। ठीक है, आगे देखिए इसमें तियालीस नंबर का प्रश्न है, केंद्रीय गृह मंत्रालय की ओर से राजस्थान के कितने पुलिसकर्मियों को पुलिस पदक से सम्मानित किया गया है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, सभी का सही है। देखिए यहाँ पर केंद्रीय गृह मंत्रालय की ओर से राजस्थान के कितने पुलिसकर्मियों को पुलिस पदक से सम्मानित किया गया है? तो मित्रों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है छह पुलिसकर्मियों को दोस्तों पुलिस पदक से सम्मानित किया जाएगा। तो इसका राइट आंसर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और देश भर में दोस्तों 121 पुलिसकर्मियों को दोस्तों ये पदक दिया जाएगा, ठीक है, जिसमें राजस्थान के छह पुलिस अधिकारी इसमें शामिल हैं। ठीक है, आगे देखिए इसमें चौवालीस नंबर प्रश्न है, हाल ही में राजस्थान का कौन सा जिला स्तनपान के मामले में भारत में तीसरे स्थान पर रहा है? तो दोस्तों स्तनपान के मामले में भारत में तीसरे स्थान पर रहा है तो वो कौन सा जिला है? तो वो है झुंझुनू। तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए राजस्थान का प्रथम हाथी गांव किस जिले में स्थित है? तो दोस्तों राजस्थान का प्रथम हाथी गांव है ये कौन से जिले में स्थित है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ये जयपुर में है। ठीक है, तो इसका द नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इसका राइट आंसर द नंबर का ऑप्शन हो जाएगा। यहाँ पर देखिए हाथियों के विश्राम के लिए चार नए थान बनाने की भी घोषणा की गई है। आगे देखिए इसमें छियालीस नंबर प्रश्न है, राजस्थान के किस शहर में दुनिया के पहले 24 carat edible gold food cloud kitchen का शुभारंभ किया गया है? तो दोस्तों राजस्थान के कौन से शहर में किया गया है इसका शुभारंभ? तो ये जोधपुर में किया गया है। तो इसमें एन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए सैंतालीस नंबर प्रश्न है, राजस्थान के किस जिले के भिवाड़ी क्षेत्र के पथरेड़ी इलाके में इसरो के वर्ष 2024 के मंगलयान टू प्रोजेक्ट के कल पुर्जे बनाए जाएंगे?
राजस्थान के किस जिले के भिवाड़ी क्षेत्र के पथरेड़ी इलाके में इसरो के वर्ष 2024 के मंगलयान टू प्रोजेक्ट के कलपुर्जे बनाए जाएँगे? तो दोस्तों कहाँ पर? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है यहाँ पर भिवाड़ी आ गया तो अलवर इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, सभी का सही है। आगे देखिए 48 नंबर प्रश्न है, भूतपूर्व मुख्यमंत्री बरकतुल्ला खान की जयंती कब मनाई जाती है? तो बरकतुल्ला खान की जयंती है वो दोस्तों कब मनाई जाती है? तो ये मनाई जाती है 25 अगस्त को। तो इसका राइट आंसर द नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा 25 अगस्त। नेक्स्ट है, राजस्थानी भाषा संकल्प दिवस कब मनाया जाता है? राजस्थानी भाषा संकल्प दिवस है वो दोस्तों 25 अगस्त को मनाया जाता है ये भी। ठीक है, तो इसका राइट आंसर द नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है 50 नंबर का प्रश्न है, हाल ही में राजस्थान में ग्राम रक्षकों की न्यूनतम आयु सीमा बढ़ाकर 30 वर्ष के स्थान पर कितने वर्ष कर दी गई है? तो दोस्तों यहाँ पे ग्राम रक्षकों की न्यूनतम आयु सीमा बढ़ाकर 30 वर्ष से दोस्तों 40 वर्ष कर दी गई है। तो इसका राइट आंसर छह नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा 40 वर्ष। इक्यावन नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए किस शहर में देश का पहला क्षेत्रीय मतदान जागरूकता केंद्र स्थापित किया जाएगा? किस शहर में देश का पहला क्षेत्रीय मतदान जागरूकता केंद्र स्थापित किया जाएगा? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो दोस्तों वो है इसमें जयपुर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें द नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा जयपुर। नेक्स्ट है, हाल ही में राजस्थान में सरकारी एकल पुरुष कर्मचारियों को भी चाइल्ड केयर लीव की घोषणा की गई है। Child care leave, child care leave कितने दिनों के लिए दी जाएगी? तो यहाँ पे देखिए हाल ही में राजस्थान में सरकारी एकल पुरुष कर्मचारियों को भी चाइल्ड केयर लीव की घोषणा की गई है। चाइल्ड केयर लीव कितने दिन के लिए दी जाएगी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों 720 दिनों के लिए चाइल्ड केयर लीव दी जाएगी। तो इसमें द नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए तिरपन नंबर का प्रश्न है, केंद्र सरकार ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में सामान्य मुद्दों पर भारत की बात रखने, वक्तव्य देने व प्रतिनिधित्व करने के लिए नियुक्त किया है। तो किसे नियुक्त किया है? तो दोस्तों ये राजेश परिहार को नियुक्त किया है। तो इसका राइट आंसर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर राजेश परिहार। आगे देखिए राजस्थान में संस्कृत शिक्षा के लिए छात्रों के लिए कौन सा ऐप शुरू किया जा रहा है? राजस्थान में संस्कृत शिक्षा के लिए यानी कि संस्कृत शिक्षा के छात्रों के लिए कौन सा ऐप शुरू किया जा रहा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों कौन सा? तो वो है देववाणी ऐप। तो इसमें छह नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें जोधपुर पुलिस द्वारा गुमशुदा बच्चों की तलाश तथा बाल श्रम करवाने वालों के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए कौन सा अभियान शुरू किया गया है? गुमशुदा बच्चों की तलाश तथा बाल श्रम करवाने वालों के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए कौन सा अभियान शुरू किया गया है? तो मित्रों इसका राइट आंसर कौन कौन सा हो जाएगा? तो वो है दोस्तों इसमें ऑपरेशन आशा द्वितीय, ऑपरेशन आशा द्वितीय। तो इसका राइट आंसर द नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। कहां पर किया गया है? तो दोस्तों जोधपुर में। ठीक है, आगे देखिए इसमें छप्पन नंबर का प्रश्न है, केंद्र सरकार राजस्थान में कृषि उत्सर्जन कम करने के लिए किस परियोजना को शुरू करेगी? केंद्र सरकार राजस्थान में कृषि उत्सर्जन कम करने के लिए किस परियोजना को शुरू करेगी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें ग्रीन एजी परियोजना, ग्रीन एजी परियोजना। तो इसका राइट आंसर है ए नंबर का जो ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों इसमें सत्तावन नंबर का प्रश्न है। इसमें देखिए राजस्थान सरकार द्वारा डिजिटल एजुकेशन देने के लिए शुरू किए गए स्माइल प्लेटफॉर्म का पूर्ण रूप नाम क्या है? यानी कि स्माइल का पूरा नाम क्या है वो अपने को इसमें बताना है। तो देखिए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए यहाँ पे social media interface for learning engagement. ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें देखिए social media interface for learning इसमें इंगेजमेंट। तो इसका राइट आंसर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए अट्ठावन नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए डायलॉग, इसमें देखिए डायलॉग इनिशिएटिव फाउंडेशन ने राजस्थान का पहला लोक गायन का रियलिटी शो शुरू किया है। इसका नाम है, तो दोस्तों इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है आवाज राजस्थान री। तो इसका राइट आंसर ए नंबर का ऑप्शन हो जाएगा आवाज राजस्थान री। नेक्स्ट है 59 नंबर प्रश्न है, राजस्थान का सौर ऊर्जा उत्पादन में देश का कौन सा स्थान है? तो दोस्तों देश का कौन सा स्थान है? तो पहला स्थान है देश में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए राजस्थान के पहले प्लाज्मा बैंक की शुरुआत कहाँ की गई? तो पहले प्लाज्मा बैंक की शुरुआत है वो दोस्तों कहाँ पर की गई? तो ये जयपुर में की गई। तो इसमें ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें इकसठ नंबर का प्रश्न है, एक अगस्त 2020 को राजस्थान रॉयल्स ने 2019 की आईपीएल की यादों को लेकर एक डॉक्यूमेंट्री रिलीज की। इस डॉक्यूमेंट्री का नाम है, तो दोस्तों इस डॉक्यूमेंट्री का नाम क्या है? तो वो है inside story the season with Rajasthan Royal.
Inside story a season with Rajasthan Royal. तो इसका ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, इसमें बासठ नंबर का प्रश्न है, राजस्थान में राष्ट्रीय स्मार्ट इंडिया हेथकॉन, ठीक है, हैकेथॉन 2020 का आयोजन कहाँ किया गया? तो दोस्तों यहाँ पे देखिए, राजस्थान में राष्ट्रीय स्मार्ट इंडिया हैकेथॉन 2020 का आयोजन कहाँ किया गया? तो मित्रों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है जयपुर में किया गया, ठीक है। तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। तिरसठ नंबर प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस उन्नीस उनतीस जुलाई के अवसर पर राजस्थान वन विभाग द्वारा आयोजित टाइगर फोटो डिजिटल एग्जीबिशन में प्रथम पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो यहाँ पे देखिए किसे सम्मानित किया गया था राजस्थान वन विभाग द्वारा आयोजित टाइगर फोटो डिजिटल एग्जीबिशन में प्रथम पुरस्कार किसे मिला? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो मिला दोस्तों अभिजीत सिन्हा को, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ये भी आपको याद रखना है, अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस उनतीस जुलाई। चौसठ नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए राजस्थान सरकार द्वारा शुरू की जाने वाली इंदिरा रसोई योजना के तहत जरूरतमंद और गरीबों को कितने रुपए प्रति प्लेट में स्वस्थ एवं पौष्टिक भोजन मिलेगा? इस प्रश्न का उत्तर दोस्तों आपको कमेंट में बताना है। बहुत ही अच्छा प्रश्न है। राजस्थान सरकार द्वारा शुरू की जाने वाली इंदिरा रसोई योजना के तहत जरूरतमंद और गरीबों को कितने रुपए प्रति प्लेट में स्वस्थ एवं पौष्टिक भोजन मिलेगा? तो देखिए अमृता सिंह, सौरभ, अनित, अमृता, मीना, जीतू, सभी का सही है दोस्तों। इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें दोस्तों आठ रुपए प्रति प्लेट। तो इसमें ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें पैंसठ नंबर का प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने हाल ही में अपने अधिकारियों को 20 अगस्त 2020 से इंदिरा रसोई योजना शुरू करने का निर्देश दिया है? तो वो दिया है दोस्तों राजस्थान सरकार ने। तो इसका राइट आंसर इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए राजस्थान सरकार ने हाल ही में अति पिछड़ा वर्ग को राजस्थान न्यायिक सेवा में कितने प्रतिशत आरक्षण देने को मंजूरी दे दी है? हाल ही में राजस्थान सरकार ने अति पिछड़ा वर्ग को राजस्थान न्यायिक सेवा में कितने प्रतिशत आरक्षण देने को मंजूरी दे दी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें पाँच प्रतिशत। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा छह नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा पाँच प्रतिशत। आगे देखिए सिक्सटी सेवन नंबर का प्रश्न है, किस राज्य मंत्रिमंडल के निर्देशों में तेजी लाने और उद्योगों को पुनर्जीवित करने के लिए वन स्टॉप शॉप योजना को मंजूरी दे दी है?
तो दोस्तों वन स्टॉप शॉप योजना को मंजूरी दे दी है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों राजस्थान। तो इसका राइट आंसर छह नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए 68 नंबर का प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने दूध और डेयरी उत्पादों की शुद्धता सुनिश्चित करने के लिए एक अभियान प्योर फॉर श्योर शुरू किया है? तो दोस्तों प्योर फॉर श्योर शुरू किया है, तो दोस्तों ये अभियान है ये कौन से राज्य सरकार ने शुरू किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों राजस्थान सरकार ने। तो इसका राइट आंसर तो इसमें द नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें राजस्थान। आगे देखिए 69 नंबर का प्रश्न है, नितिन गडकरी ने राजस्थान और किस राज्य के बीच 280 किलोमीटर लंबे चंबल एक्सप्रेस वे को बनाने की घोषणा की है? तो यहाँ पे देखिए नितिन गडकरी ने राजस्थान और किस राज्य के बीच 280 किलोमीटर लंबे चंबल एक्सप्रेस वे को बनाने की घोषणा की है? तो मित्रों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है मध्य प्रदेश। द नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा मध्य प्रदेश। नेक्स्ट 70 नंबर का प्रश्न है, किस राज्य ने 100 स्कूलों में स्मार्ट क्लासरूम स्थापित करने के लिए power grid corporation of India और एजुकेशनल कंसल्टेंट्स इंडिया लिमिटेड के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों राजस्थान ने। तो इसका right answer A number option बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट आगे देखिए इकहत्तर नंबर प्रश्न है, राजस्थान चेज। तो दोस्तों सीधा सा है राजस्थान, तो इसका राइट आंसर छह नंबर का ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखिए 73 नंबर प्रश्न है, किस भारतीय राज्य ने प्रवासी श्रमिकों के लिए एक ऑनलाइन श्रमिक रोजगार एक्सचेंज शुरू किया है? तो किस भारतीय राज्य ने प्रवासी श्रमिकों के लिए एक ऑनलाइन श्रमिक रोजगार एक्सचेंज शुरू किया है? तो ये राजस्थान सरकार ने किया है। द नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें 74 नंबर प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने हाल ही में सैनिकों के लिए निःशुल्क बस सेवा शुरू की? तो सैनिकों के लिए निःशुल्क बस सेवा है वो दोस्तों किसने शुरू की? तो राजस्थान ने। तो इसका द नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए बॉलीवुड अभिनेता इरफान खान का यानी कि बॉलीवुड अभिनेता इरफान खान का हाल ही में निधन हो गया, वे किस राज्य से थे? तो दोस्तों वे राजस्थान से थे, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए इसमें 76 नंबर प्रश्न है, जांच परिणाम सही नहीं पाए जाने के कारण किस राज्य सरकार ने कोरोना वायरस संक्रमण की जांच के लिए त्वरित जांच किट का इस्तेमाल को रोक लगा दिया है? तो राइट आंसर हो जाएगा वो है राजस्थान ने, ठीक है। तो इसका राइट आंसर बैन ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए 77 नंबर प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने लोगों को ऑनलाइन चिकित्सा सेवा प्रदान करने के लिए स्वास्थ्य सेवा स्टार्टअप मेड कार्ड्स के साथ सहयोग किया है?
किस राज्य सरकार ने उन लोगों को ऑनलाइन चिकित्सा सेवा प्रदान करने के लिए स्वास्थ्य सेवा स्टार्टअप मेड कार्ड्स के साथ सहयोग किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है राजस्थान ने। ठीक है, तो इसका ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, आध्यात्मिक संगठन ब्रह्म कुमारी संस्था की किस मुख्य प्रशासिका को हाल ही में निधन हो गया? तो दोस्तों यहाँ पे जो ब्रह्म कुमारी संस्था है, ठीक है, उसकी मुख्य प्रशासिका का हाल ही में निधन हो गया है, उनका नाम क्या था? तो दोस्तों उनका नाम था दादी जानकी। तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, दादी नान जानकी। आगे देखिए, air vice marshal Chandan Singh Rathore जिनका हाल ही में निधन हो गया, उन्हें बहादुरी के लिए किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो दोस्तों उन्हें किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है महावीर चक्र से सम्मानित किया गया था इनको। बे नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों, इसमें 80 नंबर का प्रश्न है, राजस्थान पुलिस द्वारा जारी, सॉरी यहाँ पे देखिए, राजस्थान पुलिस द्वारा जरूरी परिस्थितियों में बाहर निकलने की अनुमति देने के लिए किस ऐप को लॉन्च किया गया है? यानी कि दोस्तों कौन से ऐप को लॉन्च किया गया है जरूरी परिस्थिति में बाहर निकलने की अनुमति लेने के लिए? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें Rajcop citizen app, Rajcop citizen app है। तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए 81 नंबर प्रश्न है, किसे युगांडा का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार गोल्डन जुबली मेडल सिविलियन प्रदान किया गया है? किसे युगांडा का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है राजेश चपलोत। तो इसका राइट आंसर ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, राजेश चपलोत। 82 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए सरकार ने चार राज्यों में 7,660 करोड़ रुपए की लागत से 780 किलोमीटर हरित राजमार्ग के निर्माण को मंजूरी दे दी है। कौन सा राज्य इसके अंतर्गत शामिल नहीं है? तो कौन सा राज्य इसके अंतर्गत शामिल नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है मध्य प्रदेश। ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश। ठीक है, आगे देखिए इसमें 83 नंबर प्रश्न है, राजस्थान के किस शहर को भारत का संगमरमर शहर भी कहा जाता है, जो हाल ही में इंदौर के आरसीएस उड़ान योजना के तहत जुड़ा है? तो वो कौन सा है, कौन सा शहर है वो? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है किशनगढ़। ठीक है, ए नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा किशनगढ़। 84 नंबर प्रश्न है, भारत का कौन सा राष्ट्रीय बायोफ्यूल पॉलिसी लागू करने वाला पहला राज्य है? भारत का कौन सा राज्य राष्ट्रीय बायोफ्यूल पॉलिसी लागू करने वाला पहला राज्य है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें राजस्थान।
ब नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 85 नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की एक रिपोर्ट के अनुसार 2014 से 16 के दौरान देश में पर्यावरण से संबंधित अपराधों में से 40 प्रतिशत से अधिक अपराध किस राज्य में हुए हैं? तो 40 प्रतिशत से अधिक जो अपराध है वो कौन से राज्य में हुए हैं? तो ये हुए हैं दोस्तों राजस्थान में। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है द नंबर का ऑप्शन सही उत्तर राजस्थान। नेक्स्ट छियासी नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए सिक्सटी सेवनवीं सीनियर नेशनल कबड्डी चैंपियनशिप किस शहर में आयोजित की जा रही है? तो कौन से शहर में आयोजित की जा रही है? तो इसका राइट आंसर है वो है दोस्तों जयपुर में। तो इसका राइट आंसर बे नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, सभी का सही है। आगे देखिए दोस्तों इसमें 87 नंबर प्रश्न है, हाल ही में किस व्यक्ति को महाराणा मेवाड़ सम्मान 2020 से सम्मानित किया गया है? किस व्यक्ति को महाराणा मेवाड़ सम्मान 2020 से सम्मानित किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अनंत विजय को। ए नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, अनंत विजय को। नेक्स्ट आगे देखिए अट्ठासी नंबर का प्रश्न है, एनसीईआर भूमि रिकॉर्ड और सेवा सूचकांक 2020 में राजस्थान को किस श्रेणी में रखा गया है? तो दोस्तों राजस्थान को कौन सी श्रेणी में रखा गया है? तो दोस्तों 50 से 60 अंक की श्रेणी में रखा गया है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर इसमें बे नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों इसमें 89 नंबर प्रश्न है, हाल ही में राजस्थान के किस व्यक्ति को फतेह सिंह राठौड़ वन्य जीव संरक्षण पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों किस व्यक्ति को फतेह सिंह राठौड़ वन्य जीव संरक्षण पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है प्रोफेसर अनिल छंगाणी। प्रोफेसर अनिल छंगाणी को दोस्तों फतेह सिंह राठौड़ वन्य जीव संरक्षण पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है। बे नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए नब्बे नंबर का प्रश्न है, हाल ही में सीआईआई राजस्थान का अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो दोस्तों सीआईआई राजस्थान का अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो दोस्तों विशाल बेद को चुना गया है। तो इसमें छह नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। 91 नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए निम्नलिखित में से किसे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विधि विश्वविद्यालय का प्रथम कुलपति नियुक्त किया गया है? निम्नलिखित में से किसे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विधि विश्वविद्यालय का प्रथम कुलपति नियुक्त किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें डॉक्टर देव स्वरूप। ठीक है, तो ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा डॉक्टर देव स्वरूप। नेक्स्ट है, आगे देखिए किस देश सर्वोच्च न्यायालय के न्यायिक अधिकारियों ने राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय जोधपुर में अपना प्रशिक्षण कार्यक्रम शुरू किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है नेपाल में। ठीक है, तो इसका राइट आंसर बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, निम्नलिखित में से किस राष्ट्रीय अभ्यारण्य को हाल ही में इको सेंसिटिव जोन घोषित किया गया है? तो इको सेंसिटिव जोन घोषित किया गया है कौन से राष्ट्रीय अभ्यारण्य को, बता अभ्यारण्य को? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, कमेंट करके जरूर बताएँ। 93 नंबर प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा? नारायण लाल मीणा, अमृता सिंह, श्रेष्ठी जैन। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य। ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों इसमें 94 नंबर प्रश्न है, लोकसभा स्पीकर ओम बिरला द्वारा गर्भवती महिलाओं के पोषण हेतु राजस्थान से आरंभ किए गए अभियान का नाम क्या है? तो राजस्थान से आरंभ किए गए अभियान का नाम क्या है? तो मित्रों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है सुपोषित मां अभियान। सुपोषित मां अभियान, बे नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, राजस्थान के किस शहर में प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना पर चौथे राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया गया? राजस्थान के किस शहर में प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना पर चौथे राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया गया? तो मित्रों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है उदयपुर में। तो इसका द नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा उदयपुर। आगे देखिए 96 नंबर का प्रश्न है, किस राज्य ने राज्य में बाल मजदूरी, बाल दुर्व्यवहार तथा बाल शोषण के खिलाफ जनचेतना का संदेश देने के लिए मुक्ति कारवा संदेश रथ को हरी झंडी दिखाई है? तो मुक्ति कारवा संदेश रथ को हरी झंडी दिखाई है तो कौन से राज्य सरकार ने? तो दोस्तों यहाँ पर बात अपन कर रहे हैं राजस्थान सरकार की, तो अपना राइट आंसर हो जाएगा अपना इसमें छह नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट आगे देखिए, किस राज्य में ट्रांसजेंडर समुदाय के लिए अलग पहचान पत्र जारी किए जाएँगे? तो किस राज्य में ट्रांसजेंडर समुदाय के लिए अलग से पहचान पत्र जारी किए जाएँगे? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है राजस्थान में। तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, सभी का सही है। आगे देखिए, एक भारत श्रेष्ठ भारत कार्यक्रम के तहत राजस्थान को किस राज्य के साथ जोड़ा गया है? तो किस राज्य के साथ जोड़ा गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों असम के साथ में जोड़ा गया है। वह नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों देखिए, मैं जो ये क्लास है, जो करंट अफेयर वाली क्लास है, ये दोस्तों सुबह छह बजे लेना चाहता हूँ। ठीक है, तो टाइमिंग सही है क्या सुबह छह बजे का या साढ़े पाँच बजे?
ये बताइए कि यहाँ पे छः बजे का लूँ या साढ़े पाँच बजे? छः बजे? नहीं सर, नो, छः बजे ले लो। हाँ सही है, पाँच बजे, छः बजे, छः बजे ठीक है। इसका साढ़े पाँच बजे इसका टाइम कर देते हैं, ठीक है। साढ़े पाँच बजे से आधे घंटे में अपन सौ क्वेश्चन है वो कर लेंगे, आधे घंटे के अंदर फास्ट फास्ट कर लेंगे, ठीक है। तो इसका राइट आंसर बे नंबर का ऑप्शन हो जाएगा असम। आगे देखिए, इसमें कल साढ़े पाँच बजे क्लास होगी। आगे देखिए, महाकवि कन्हैयालाल सेठिया पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? महाकवि कन्हैयालाल सेठिया पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो मित्रों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है इसमें अरविंद कृष्ण मेहरोत्रा। अरविंद कृष्ण मेहरोत्रा, बे नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। सौ नंबर का प्रश्न है इसमें देखिए, हाल ही में घोषित पद्म पुरस्कारों में राजस्थान की कितनी हस्तियों को पद्मश्री पुरस्कार दिया जाएगा? तो दोस्तों पद्म पुरस्कारों में राजस्थान की कितनी हस्तियों को पद्मश्री पुरस्कार दिया जाएगा? तो मित्रों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें पांच हस्तियों को दोस्तों पद्मश्री पुरस्कार दिया जाएगा। बे नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा।
तो दोस्तों ये आज अपने राजस्थान करंट अफेयर के जो टॉप सौ प्रश्न हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं। अगर आपने अभी तक Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का अपना इसमें पहला प्रश्न।